कोरोना के भीसन संकट में बिहार में पंचायती राज के चुनाओ संभव नहीं लगए और यही कारण है कि जितने भी पंचायत के प्रतिनी दिये हैं उनका ठार्यकाल 15 जुन को समाप्थ होने बाद है उससे पहले कई तरीके के जो सियासी राज हैं पंचायती चुनाओ को ले कहा जा रहा है कि जितने भी पंचायती राज के जो प्रतिनीदी हैं उनके कारवार को बिहार रशास्तनिक में देने की कवायत चल रही है इसको लेकर कई तरीके के जो बयान है वो बिहार के बरे नेतानों ने दिये हैं और आज भारते इंता पार्टी के MLC रजनीस कुमार ने भी मुख्य मंत्री निटीश कुमार से निवेदन किया है कि ऐसे स्थिती में जब भीसन संकट है कोरोना क्यारो तरफ पहला हुआ है में सबसे ज़्यादा जन प्रतिनीरियों की ज़रूरत है तो उनके कारेकाल को बरहाया जाए MLC रजनीस कुमार लिखते हैं बिहार में पंचायती राज संस्थाओं का कारेकाल 15 जुन को समाप्त हो रहा है कोरोना संक्रमन की व्यापक्ता को देखते हुए समय पर पंचायती चुनाव कराने की समभावना समाप्त हो चुकी है समय पर चुनाव न होने पाने की स्थिती में पंचायती राज संस्थाओं को क्रियाशीन रखने पर एक सवाल खरा हो गया है विदित हो की केंडर सरकार एवन राज्य सरकार की दर्जनों योजनाओं का संचालन पंचायती राज संस्थाओं के माध्यम से होता है ऐसे में पंचायती राज संस्थाओं के विघटन हो जाने की स्थिती में इन योजनाओं के सफ़र क्रियानिवन पर प्रश्नचीन खरा हो सकता है अब जब की समय पर पंचायती राज संस्थाओं के चुनाओं की समभबना समाप्थ हो गई है तो इन संस्थाओं की क्रियाशिल रखने के लिए जो भी विकल्फ हो सकते हैं उससे सर्वत्तम ये होगा कि सरकार वरतमान पंचायत प्रतिनीदियों की तटकालिन रूप से वम्हार देखकर पंचायती राज संस्थाओं को क्रियाशिल रखने का काम करें कि इस व्यवसत्ता को संकुन रूप से सरकार आदिकारी के हाथ में देना भी जिन्या संग्कत नहीं होगा और इससे पंचायती राज संस्थाओं में मूल्ड हाचे पर प्रतिकूल असर करेगा अतव मैं राज्य सरकार से मान करता हूं कि पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव होने तक के अबदी के लिए वर्तमान पंचायत प्रतिनीद्धियों जिनका कारेकाल 15 जून को पूड़ा हो रहा है उन्हें ही तीनों अस्तरों पर पंचायत प्रखंड और जिला पर अस्थाई रूप से कारेभार दे कर पंचायती राज संस्थाओं को क्रियाश्यल रखने कंडिन्य करें इसे सिर्फ प्रशास्निक पदादेकारियों के अंदर देव देना उचीत नहीं होगा मैं इस सहयोगी दल के नेता कैह रहे हैं कि जो पंचायत प्रतिनीधी हैं उन्हों के कारेकाल को इस कोरोना के भीशन संकट में आगे बरहाना चाहिए तो देखने पॉस्ट विया जार्खन के साथ खबरों का सुलसिला यूही चलता रहेगा